om shanti. आज दिनांक तीन october 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, ड्रामा में समस्याओं को खेल समझकर एक्यूरेट पार्ट बजाने वाले हीरो पार्टधारी भाव। आज स्वयं भगवान निराकार परमात्मा हम निराकार आत्माओं को हीरो पार्टधारी भाव का वरदान देते। वरदान में बाबा कहते, ड्रामा में समस्याओं को खेल समझ एक्यूरेट पार्ट बजाने वाले हीरो पार्टधारी भाव। डिटेल में बाबा समझाते, हीरो पार्टधारी उसे कहा जाता है जिसकी कोई भी एक्ट साधारण ना हो, हर पार्ट एक्यूरेट हो, कितनी भी समस्याएं हो, कैसी भी परिस्थिति हो, किसी के भी अधीन नहीं। अधिकारी बन समस्याओं को ऐसे पार करें जैसे खेल खेल में पार कर रहे हैं। अर्थात रचयिता पिता परमात्मा निराकार। हम बच्चों को हीरो पार्टधारी बनने की सहज युक्ति बताते, हीरो पार्टधारी आत्माओं की विशेषता बताते। बाबा कहते, हर कदम, हर संकल्प, हर बोल, हर कर्म जिसके श्रीमत के अनुसार होंगे, श्रीमत के अनुसार होंगे तो विशेष होंगे, श्रेष्ठ होंगे, उत्तम होंगे। तो हर कार्य करने के पहले, संकल्प करने के पहले, बोल बोलने के पहले बाबा की श्रीमत से वेरीफाई कराकर फिर संकल्प करना, बोल बोलना और फिर कर्म में आना। तो बाबा कहते, जिन बच्चों के साधारण कर्म नहीं होते, हर कर्म एक्यूरेट होते हैं, चाहे कैसी भी समस्या हो, परवश आत्माएं हो, परिस्थितियां साथ ना दे रही हों, फिर भी अचल अडोल रहकर, अर्थात हिलाने वाली परिस्थिति में, डुलाने वाली परिस्थिति में अचल अडोल रहकर, एक पिता परमात्मा की याद में रहकर, ड्रामा की स्मृति को रख, सदा एक्यूरेट पार्ट बजाना, अचल अडोल रहना, किसी भी परिस्थिति का प्रभाव अपने ऊपर ना लेना। क्योंकि बाबा ने समझाया है, तुम रचयिता पिता परमात्मा की मास्टर रचयिता संतानें हो।
जो भी प्रकृति के पांच तत्व हैं, तुम्हारी रचना है, कोई भी परिस्थिति आती है, परवश आत्माओं के संपर्क संबंध में आते हो, ग्लानि करने वाली की संपर्क संबंध में आते हो, तो भी आपकी स्थिति अचल रहे, पर स्थिति का प्रभाव आपके ऊपर ना आए। तो हर खेल को साक्षी होकर देखना, अधिकारी बनकर हर परिस्थिति में पिता परमात्मा को साथी सहयोगी बनाकर, पिता परमात्मा की याद में रहकर, पिता परमात्मा की श्रीमत के अनुसार कर्म करते जाना, तो ही बाबा कहते विशेष हीरो पार्टधारी आत्मा बन सकते हो। आगे बाबा समझाते, खेल में सदा खुशी रहती है, चाहे कैसा भी खेल हो, बाहर से रोने का भी पार्ट हो, लेकिन अंदर रहे कि यह सब बेहद का खेल है। खेल समझने से बड़ी समस्या भी हल्की बन जाएगी। अर्थात जब हम कोई पिक्चर देखते हैं, नाटक देखते हैं, खेल देखते हैं, तो खेल देखने के लिए हम साक्षी रहते हैं, हम पर उस खेल का, उस नाटक का, उस पिक्चर का प्रभाव नहीं पड़ता। हम कभी यात्रा करते हैं, बस ट्रेन में बैठते हैं, तो अनेक साइड सीन आते हैं, उन साइड सीनों को हम घर आकर भूल जाते हैं, उनका कोई प्रभाव हमारे ऊपर नहीं रहता। तो ऐसे ही बाबा ने ड्रामा के आदि मध्य अंत की नॉलेज दी है। बाबा ने सदा यही कहा है कि ड्रामा नथिंग न्यू समझकर हर परिस्थिति को पार करो। हर सीन कल्याणकारी है। इस स्मृति के साथ अचल अडोल रहकर खुशी खुशी बड़ी से बड़ी समस्याओं को खेल समझकर पार करो, क्योंकि यह कल्प पहले भी हुआ था जो अब हो रहा है, और हम उसमें विजयी हुए थे कल्प पहले भी और अभी भी होंगे। तो यही स्मृति हमें अचल अडोल हीरो पार्टधारी बना देगी। स्लोगन में बाबा कहते, जो सदा प्रसन्न रहते हैं वही प्रशंसा के पात्र हैं। जो सदा प्रसन्न रहते हैं वही प्रशंसा के पात्र हैं। अर्थात जो आत्माएं बाबा से सर्व शक्तियां, सर्व गुण, सर्व ज्ञान के खजाने प्राप्त कर लेते हैं और उसे धारण कर उसे स्वरूप में ले आते हैं, अर्थात इच्छा मात्रम अविद्या बन जाते हैं, वे बच्चे सदा प्रसन्न रहते हैं। कभी भी प्रसन्नचित्त रहेंगे, ना कि प्रश्नचित्त। तो प्रश्न क्या, क्यों, कैसे, ऐसे, वैसे आए तो बाबा की याद नहीं है। बाबा से सर्व प्राप्तियां नहीं है, बाबा से सर्व संबंधों का अनुभव नहीं है। तो सर्व संबंधों की अनुभूति, सर्व प्राप्तियों की अनुभूति एक पिता परमात्मा से करना है। सदा स्वयं को संपन्न संपूर्ण अनुभव कर हर्षित रहना है, प्रसन्न रहना है और प्रशंसा के पात्र बनना है। आज बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो मुख्य सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा कहते, मीठे बच्चे, तुम हो रूहानी योद्धे, तुम्हें बाप से बहुत बड़े बड़े ज्ञान के गोले मिले हैं, जिनसे माया दुश्मन पर जीत पानी है। मीठे बच्चे, तुम हो रूहानी योद्धे, तुम्हें बाप से बहुत बड़े बड़े ज्ञान के गोले मिले हैं, जिनसे माया दुश्मन पर जीत पानी है। प्रश्न किया बाबा ने, किस राज को समझने से तुम बेफिक्र बादशाह बन गए हो? किस राज को समझने से तुम बेफिक्र बादशाह बन गए हो? उत्तर में बाबा समझाते, सारे ड्रामा के राज को समझने से बेफिक्र बादशाह बन गए। अभी तुम्हें पता है कि हम पुराना हिसाब किताब चुकतू करके 21 जन्मों के लिए ज्ञान योग से अपनी झोली भर रहे हैं। हम शिव बाबा के पोतरे, ब्रह्मा बाबा के बच्चे हैं, तो फिक्र किस बात की? धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा बोले, पहले पॉइंट, अमृत बेले मुरली सुनकर फिर पॉइंट रिपीट करनी है। मुरली के नोट्स जरूर लेने हैं। खुशी में रहने के लिए आप समान बनने की सेवा करनी है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते, ब्रह्मा बाप की दिल पर चढ़ने के लिए ज्ञान योग में तीखा बनना है। नंबर वन पास होकर स्कॉलरशिप लेनी है। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।